chaurchan 2024 पूजा मंत्र। chaurchan के दिन करें इन मंत्रों का जाप, चंद्रदेव की बरसेगी कृपा। chaurchan 2024 कब है, जानिए इस बिहार त्योहार की तिथि, शुभ समय और रिवाज। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उस प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। chaurchan puja 2024, जिसे बिहार के मिथिला क्षेत्र में चौठ चंद्र भी कहा जाता है, एक महत्वपूर्ण त्यौहार है जो विशेष रूप से चंद्रमा की पूजा के लिए मनाया जाता है। ये त्यौहार गणेश चतुर्थी 2024 के अवसर पर होता है और इसमें चंद्रमा की पूजा का विशेष महत्व है। आइए chaurchan puja के महत्व, शुभ मुहूर्त, पूजा का महत्व। chaurchan puja का मुख्य उद्देश्य चंद्रमा की पूजा करना है, जिसे चंद्रमा को दोष मुक्त करने के लिए किया जाता है। मिथिला क्षेत्र में इस पूजा को चंद्र देवता को प्रसन्न करने और उनके आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए किया जाता है। ये पूजा मुख्य बिहार के मिथिला क्षेत्र में मनाई जाती है, जहां इसे चौठ चंद्र कहा जाता है। इस पूजा के दौरान महिलाएं चंद्रमा की ओर मुख करके व्रत करती हैं और चंद्र देवता की आराधना करती हैं। गणेश चतुर्थी 2024 के दिन ये पूजा विशेष रूप से महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि इस दिन गणेश जी के साथ-साथ चंद्रमा की भी पूजा की जाती है। chaurchan puja का शुभ मुहूर्त। chaurchan puja मुहूर्त। chaurchan puja का शुभ मुहूर्त चतुर्थी तिथि को सूर्यास्त के बाद का समय होता है। गणेश चतुर्थी 2024 के अवसर पर chaurchan puja का मुहूर्त रात को चंद्र दर्शन के समय निर्धारित होता है। मिथिलांचल का लोक पर्व चौठ चंद्र चौठ व्रत 6 सितंबर को मनाया जाएगा। यहाँ महिलाएं संतान के दीर्घ आयु के लिए व्रत करेंगी। शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक तृतीया तिथि रहेगी। इसके बाद चतुर्थी तिथि का आरंभ होगा। इस दिन मिथिलांचल में चंद्रोदय के समय चतुर्थी तिथि के दौरान इस पर्व को धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन महिलाएं सूर्यास्त के बाद चंद्रमा का दर्शन करती हैं और उनकी पूजा करती हैं। पूजा कर के दौरान महिलाएं चंद्रमा को दूध, फल और मिठाई अर्पित। मिथिला क्षेत्र में चौठ चंद्र का शुभ मुहूर्त खास महत्व रखता है और महिलाएं इस दिन व्रत रखकर अपने परिवार की सुख शांति की कामना करती हैं। गणेश चतुर्थी पूजन विधि। गणेश चतुर्थी 2024 के दिन गणेश जी की पूजा करने के बाद chaurchan puja की जाती है। गणेश चतुर्थी की पूजा विधि में सबसे पहले भगवान गणेश की प्रतिमा की स्थापना की जाती है। इसके बाद गणेश जी को 21 दुर्वा, मोदक और पंचामृत अर्पित किए जाते हैं। इस पूजा में गणेश जी के 108 नामों का उच्चारण किया जाता है और अंत में आरती की जाती है। पूजा के बाद महिलाएं chaurchan puja के लिए चंद्रमा की ओर मुख करके दर्शन करती हैं और उन्हें अर्पण करती हैं। मिथिलांचल में चौठ चंद्र के रीति रिवाज। बिहार के मिथिला क्षेत्र में चौठ चंद्र के दिन महिलाएं उपवास रखती हैं और चंद्रमा की पूजा के बाद ही भोजन करती हैं। इस दिन चंद्रमा के विशेष रूप से दूध और जल अर्पित किया जाता है। चौ chaurchan puja चौठ चंद्र के दौरान महिलाएं अपने परिवार की खुशहाली और समृद्धि के लिए प्रार्थना करती हैं। इस दिन पूजा विधि में पारंपरिक गीत और भजन का विशेष महत्व होता है। मिथिला में चौठ चंद्र का ये पर्व विशेष उत्साह और श्रद्धा के साथ मनाई जाती है। इसमें पूरा chaurchan puja और गणेश चतुर्थी का chaurchan puja और गणेश चतुर्थी 2024 का एक महत्वपूर्ण संबंध है।
संबंध।
गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रमा का दर्शन नहीं करना चाहिए, लेकिन chaurchan puja के समय ये अनिवार्य होता है। इस पूजा के माध्यम से चंद्रमा को दोष मुक्त किया जाता है और उनसे सुख शांति की कामना की जाती है। इस दिन गणेश जी और चंद्रमा की संयुक्त पूजा करना विशेष फलदायी माना जाता है। गणेश चतुर्थी की पूजा के बाद chaurchan का पूजा आयोजन किया जाता है, जिससे पूरे परिवार में सुख और समृद्धि आती है। chaurchan puja में रोहिणी नक्षत्र में चंद्रमा की पूजा की जाती है। इस पूजा में रोहिणी नक्षत्र भाद्र शुक्ल पक्ष चतुर्थी चंद्र नमः मंत्र का जाप किया जाता है। chaurchan puja से जुड़ी कुछ और भी बातें। इस पूजा को घर की महिलाएं जैसे दीदी, माँ या चाची करती हैं। पूजा के लिए घर को गंगा जल से शुद्ध किया जाता है और आंगन में चावल से रंगोली बनाई जाती है। संध्या के समय चंद्रमा निकलने के बाद पूजा की जाती है। पूजा में चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है और भोग लगाया जाता है। इस दिन मरर भोग भांगनी का भी महत्व हो। खीर के ऊपर पूरी रखकर पूजा की जाती है और फिर उसे दो भागों में बांटा जाता है। मान्यता है कि जब पूरा देश कटे हुए चांद को देखने से परहेज करता है, तब मिथिलांचल के लोग chaurchan पर जल अर्पित करते हैं।
कैसा लगा आप सभी को हमारा ये chaurchan व्रत वीडियो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.